दोस्तों, आज हम आपके साथ golgappe की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। देखो, ये हमने यहाँ पर एक कटोरी मोटी वाली सूजी ली है। आपको मोटी वाली सूजी ही लेनी है, जिससे आप उपमा और हलवा बनाते हैं। उसी सूजी से जो आपके golgappe हैं बहुत ही अच्छे बन करके तैयार हो जाएंगे। एक कटोरी हमने मोटी वाली सूजी ली है, उसी कटोरी से हमने थोड़ी कम आटा लिया है, यानी कि हमने एक कप सूजी ली है, उसी कप से जो दो तीन चम्मच हमने गेहूं का आटा लिया है। यदि आप मैदा से बनाना चाहते हैं तो मैदा से भी बना सकते हैं। और एक गिलास हमने ये अच्छे से बॉईल किया हुआ आलू, बॉईल किया हुआ पानी लिया है। हमें बॉईल किए हुए पानी से ही अच्छे से यह आटा लगा करके तैयार करना है। देखो, ये हमारा आटा लग करके अच्छे से तैयार हो चुका है। और ये हमने एक गीला कपड़ा ले लिया है। गीले कपड़े से हम इसको ढक करके रख देंगे। जो हमारी सूजी है अच्छे से फूल करके तैयार हो जाएगी। हमें आटा को ना बहुत ज़्यादा हार्ड लगाना है, ना ही हमें बहुत ज़्यादा नरम लगाना है। इसको हम एक प्लेट से ढक करके रख देंगे। आपके बहुत ही परफेक्ट पानी पूरी बन करके तैयार हो जाएगी। हमने रात भर थोड़े से हमने चना भिगो करके रख दिए थे और थोड़ा सा हमने मटर रख दिया था। यदि आप दोनों चीज़ों को मिक्स करके बॉईल करना चाहते तो मिक्स भी बॉईल कर सकते हैं, नहीं तो आपको अलग-अलग भी आप बॉईल कर सकते हैं। और हमने तीन आलू लिए हैं, तीनों चीज़ों को हमने कुकर में डाल दिया है। दो हमने हरी मिर्च ली है, हरी मिर्च को भी इसी के साथ में हम बॉईल कर देंगे। और हम दो गिलास इसमें पानी डाल देंगे और बॉईल करने के लिए रख देंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आज की बहुत ही अच्छी यह रेसिपी बन करके तैयार होगी। हमने कुकर का ढक्कन लगा दिया है और हम अब इसको गैस पर चढ़ा देंगे और सीटी आने देंगे। और कुछ हमने मसाले लिए हैं, थोड़ी सी हमने धनिया ली है और काली मिर्च ली है और हमने लौंग ली है और थोड़ा सा हमने जीरा लिया है। इन सारी चीज़ों को हम भून लेंगे। यदि आपके पास कम तीखी वाली लाल मिर्च हो तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर लाल मिर्च नहीं डालेंगे, हरी मिर्च का यूज करेंगे। देखो, हमने सारी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा सा धीमी गैस पर अच्छे से भून लिया है। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। जब ये हमारी सारी चीज़ें ठंडी हो जाएंगी तो मिक्सी के जार में डाल के थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। देखो, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से दरदरा पीस लिया है। और ये हमने थोड़ी सी हरी पत्ती ली है और तीन चार हमने हरी मिर्च ली है। यदि आप पुदीना का यूज करना चाहते हैं तो थोड़ा सा पुदीना भी इसी के साथ में पीस लें। देखो, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। अब हम पानी बना करके तैयार करेंगे। जब आप इस तरीके से पानी बनाएंगे तो आपका जो पानी है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा। हमने एक डिब्बे में पानी ले लिया था, जो हमने हरी मिर्च और हरी पत्ती को पीसा था हमने उसको डाल दिया है और जो हमने मसाला बनाया था मसाले को भी डाल दिया है और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे।
देखो ये हमारा डेढ़ लीटर पानी बन करके तैयार हो चुका है। पानी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखो हमने सारी चीज़ों को चम्मच से हिला के अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। उसी कटोरी में हमने थोड़ा सा काला नमक ले लिया है। काला नमक भी हमने इसमें डाल दिया है। काला नमक डाल सकते हैं आप, इसमें सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। जब आप इस तरीके से पानी पूरी का पानी बनाएंगे तो जो आपका पानी बहुत ही अच्छा बन करके तैयार होगा। देखो हमारा अच्छे से पानी बन करके तैयार हो चुका है। हमने एक दूसरे बर्तन में इसको अच्छे से छान लिया था और हमने तीन चार नींबू ले लिए हैं। नींबू का हमने जूस निकाल लिया है और छन्नी से हम छान लेंगे। जो इसके बीज होंगे, बीज अलग रह जाएंगे। देखो हमने इसको अच्छे से छान लिया है और थोड़ी सी हमने इसके ऊपर से बारीक कटी हुई हरी पत्ती डाल दी है। यदि आप इसमें बूंदी डालना चाहते हैं तो बूंदी भी डाल सकते हैं। देखो ये हमारा कितना अच्छा पानी बन करके तैयार हो चुका है। यदि आप तीखा पानी पसंद करते हो तो तीखा भी बना सकते हैं। यदि आप मीठा वाला पानी पसंद करते हैं तो इसमें आप थोड़ा सा गुड़ डाल दें तो आपका मीठा पानी भी बन करके तैयार हो जाएगा। और हमारे कुकर में अच्छे से सीटी भी आने लगी है। इसमें हम तीन चार सीटी आने देंगे। तीन चार सीटी में ही हमारा जो आलू और मटर और चने अच्छे से बॉयल हो जाएंगे। और हमारा यहाँ पर जो आटा था, आटा भी हमारा दस पंद्रह मिनट में अच्छे से फूल करके तैयार हो जाता है। अब हम इसकी पानी पूरी बना करके तैयार करेंगे। बहुत ही अच्छी हम यह छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बना करके तैयार करेंगे। जब आप छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बनाएंगे तो जो बहुत ही अच्छे एकदम बिल्कुल फूल करके तैयार होगी। हम इस तरीके से इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ कट कर लेंगे। और एक हमने एक खुरदरी सी टॉवेल ली है। आपको इसी तरीके से टॉवेल लेनी है। जब आप इस तरीके से टॉवेल में रखेंगे तो जो आपके golgappe हैं बिल्कुल एकदम बिल्कुल फूले फूले बनकर तैयार होंगे। मैं आपको एक बार और याद दिला दूं, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। दो बार बेलने से ही आपकी पानी पूरी अच्छे से बेल करके तैयार हो जाती है। और आपको एक साइड से इनको रखना है। जब आप इनको तेल में फ्राई करेंगे, जो पहली वाली पानी पूरी होगी आपको उसी को पहले ही फ्राई करना है। इस तरीके से देखो कितनी अच्छी हमारी एक साइज की पानी पूरी बनती जा रही है। सिर्फ दो बार आप बेलन चला दें, दो बार के बेलन से ही आपकी एक पूरी बन करके तैयार हो जाती है। इसी तरीके से हम सारी पानी पूरी बेल करके तैयार कर लेंगे और एक साइड से हम लगाते जाएंगे। जिस साइड से आप पहले बेल करके लगाएंगे उसी साइड से आप इनको फ्राई करना शुरू करेंगे। बहुत ही जल्दी हो। यदि आप पहली बार भी बना रहे हैं तो भी आपकी जो golgappe हैं बिल्कुल एकदम फूले फूले बन करके तैयार होंगे जब आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो।
देखो इस तरीके से हम सारी पानी पूरी बेल करके तैयार कर लेंगे। हमने इतनी सारी पानी पूरी बेल करके तैयार कर ली हैं। जितनी हमारी टॉवल में एक बार में बनी है, हम उतनी सारी ही टॉवल में भर करके हमने बेल ली है। और गैस पर हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल को हमें अच्छा गर्म ही करना है, जिससे हमारे तेल में धुआँ निकलने लगे। तभी हम जो हमने पूड़ियाँ बनाई थी उनको हम डालेंगे। एक एक करके हम डालते जाएँगे और इस तरीके से चलाते जाएँगे और उनको फुलाते जाएँगे। कम से कम हम पाँच छः ही इसमें पानी पूरी डालेंगे, नहीं तो जो आपकी पानी पूरी है जलने लगेगी। आपको इसमें एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, धीरे धीरे से आपको सेंकते जाना है और डालते जाना है। देखो हमारी कितनी अच्छी सारी पानी पूरी फूलती जाती हैं। इनको हम निकाल लेंगे। एकदम बिल्कुल हमारी पतली पानी पूरी बिल बन करके तैयार हुई है। देखो हम इस तरीके से हम सारी पानी पूरी बना करके तैयार कर लेंगे। जितनी भी हमने देखो इसमें पानी पूरी डाली है, सारी हमारी पानी पूरी फूल रही हैं। जब आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपकी भी पानी पूरी फूल करके तैयार हो जाएँगे। आप एक एक दिन पहले पानी पूरी को बना करके रख लें और दूसरे दिन आप मटर और इसका पानी बना लें तो भी आपकी पानी पूरी बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी। एक कप सूजी से कम से कम हम सौ डेढ़ सौ पानी पूरी बना करके तैयार करेंगे। बहुत ही कम सामान में यह पानी पूरी बहुत सारी बन करके तैयार हो जाती है। यदि आप एक बार घर पर बना लेंगे तो मार्केट से कभी भी आपका खाने का मन नहीं होगा। आप तुरंत ही अपने घर पर यह पानी पूरी बना करके तैयार करेंगे। देखो ये हमारी कितनी अच्छी एकदम बिल्कुल सारी फूली फूली पानी पूरी बन करके तैयार होने लगी है। इनको हम एक बर्तन में निकालते जाएँगे और सारी पानी पूरी हम बना करके तैयार कर लेंगे। और जो हमारे मटर और चने थे वो भी अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। हमने यहाँ पर आलूओं को छीला नहीं था। यदि आप छिले आलू इसमें डालना चाहते हैं तो छिले आलू भी डाल सकते हैं। अब हम इन आलूओं को छील लेंगे। जो हमने मिर्च थी और आलू थी, आलूओं को हमने निकाल लिया है। और इसमें यदि ज़्यादा पानी हो तो आप थोड़ा सा पानी निकाल लें। हमने इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला था। देखो हमारी मटर और चने अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। चम्मच से हमने इसमें थोड़ा सा चला दिया है और कलर के लिए इसमें हमने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। यदि आप पहले हल्दी पाउडर डालना चाहते तो पहले भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने हल्दी हल्दी पाउडर को बाद में डाला है। और जो हमने आलूओं को बॉईल किया था, आलूओं को भी हम इसी में अच्छे से मैश कर देंगे। जब इस तरीके से आप आलू का मसाला बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी आपकी पानी पूरी खाने में लगेगी। देखो हमने आलूओं को भी इसी में मैश कर दिया है। और जो हमने हरी मिर्च को बॉईल किया था, उनको भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके इसी में डाल देंगे। और जो हमने मसाला बनाया था पानी के लिए, वो मसाला भी हम इसमें डाल देंगे। मसाला डालने से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आ जाता है। देखो ये हमारा कितना अच्छा मसाला बन करके तैयार हो चुका है। यदि आप इसमें बारीक कटी हुई थोड़ी सी प्याज डालना चाहते तो प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें प्याज नहीं डालेंगे। प्याज हम बाद में अलग से रख लेंगे। देखो ये हमारे कितनी अच्छी क्रिस्पी golgappe बन करके तैयार हो चुके हैं। हमने यहाँ पर मटर भी ले लिया है और पानी भी ले लिया है। थोड़ी सी हमने बारीक कटी हुई प्याज ले ली है। देखो हमारे एक कप सूजी से कितने सारे golgappe बन करके तैयार हो चुके हैं। सारे golgappe एकदम बिल्कुल फूले फूले और क्रिस्पी बन करके तैयार हुए हैं। हम इस तरीके से इनको खाएँगे। थोड़ा सा हम इसमें मटर डाल देंगे और थोड़ी सी हम इसमें प्याज डाल देंगे और देखो पानी भर करके इस तरीके से हम खाएँगे। जब आप इस तरीके से खाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। देखो ये हमारे कितने अच्छे golgappe सारे बन करके तैयार हो चुके हैं। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।